हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल kavindra bhaiya में। तो दोस्तों आज हम लोग पढ़ेंगे कक्षा सात का विज्ञान भारती, जो है यूपी बोर्ड से है, ठीक है। पाठ दो है हमारा रेशों से वस्त्र तक, यानी कि रेशे जो होती है उससे वस्त्र तक हम लोग पढ़ेंगे, प्रश्न उत्तर। तो चलिए दोस्तों पहला प्रश्न करते हैं। हमारा पहला प्रश्न है, ठीक है, पहला प्रश्न है, निम्नलिखित प्रश्नों में सही विकल्प छांटकर अभ्यास पुस्तिका में लिखिए, ठीक है, अभ्यास पुस्तिका में लिखना है। तो देखिए हम लोगों का पहला प्रश्न है, हम लोगों का पहला प्रश्न है क नंबर की ऊन धारणा करने वाले जंतु, जो मतलब धारण जो करते हैं उन उन जंतुओं को क्या कहते हैं? ऊन जो धारण करते हैं, जो जिनके जिनके शरीर पे ऊन रहता है उन्हें क्या कहते हैं? तो देखिए पहला है ऊँट तथा याक, एल्पेका तथा लामा, ठीक है, और स नंबर है अंगोरा बकरी तथा कश्मीरी बकरी, और द नंबर है उपरोक्त सभी। तो दोस्तों इसमें से हम लोगों का सभी सही, इसीलिए उपरोक्त सही हम लोगों का सही हो जाएगा, ठीक है। और ख नंबर है भेड़ तथा रेशम कीट होते हैं, ठीक है, जो भेड़ होते हैं और जो रेशम कीट होते हैं वो क्या कहते होते हैं? तो देखिए होते हैं शाकाहारी, मांसाहारी, सर्वाहारी या अपमार्जक। यानी कि यह बोल रहा है कि वो शाकाहारी होते हैं, मतलब जो मांस वांस नहीं खाते हैं वो शाकाहारी होते हैं, या फिर वो मांसाहारी होते हैं, मतलब मांस वांस खाते हैं, या फिर सर्वाहारी, सर्वाहारी मतलब सभी चीज़ें खाते हैं, या अपमार्जक। तो यह दोस्तों हम लोगों का सही होगा शाकाहारी, क्योंकि वह मांस कुछ नहीं खाते हैं, ठीक है। ग नंबर है भेड़ के रेशों की चिकनाई धूल और ग्रत निकालने के लिए किन की जाने वाली प्रक्रिया कहलाती है, की जाने वाली प्रक्रिया कहलाती है तो अभिमार्जन, ठीक है, अभिमार्जन कहलाती है। और हम लोगों का घ नंबर है, घ नंबर रेशम है। रेशम क्या है दोस्तों, यही हम लोगों को बताना है। तो मानव निर्मित रेशे, पादप रेशे, जंतु रेशे या उपरोक्त सभी, तो जंतु रेशे, ठीक है। और दो नंबर प्रश्न हम लोगों का, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। क नंबर है उन सामान्यतः पालतू भेड़ों के त्वचीय रिक्त स्थान यहाँ पे से प्राप्त किए जाते हैं, तो बालों, उन उन मतलब उन देखे होंगे आप लोग, उन सामान्यतः पालतू भेड़ों से त्वचीय बालों से प्राप्त किए जाते हैं। उन किससे प्राप्त किए जाते हैं? तो त्वचीय बालों से, ठीक है।
पालतू भेड़ जो दे, देखे होंगे आप लोग होते हैं, उन्हीं से ऊन प्राप्त होता है, ठीक है। ख नंबर है, ऊन के रेशे के बीच वायु रुककर ऊष्मा की कुचालक को कार्य करती है, ठीक है, कुचालक का कार्य करती है। ग नंबर है, रेशम प्राप्त करने के लिए रेशम कीट पालन विज्ञान रिक्त स्थान कहलाता है सेरीकल्चर, ठीक है, सेरीकल्चर कहलाता है। ग नंबर है, प्यूपा के चारों ओर रेशम ग्रंथि से स्रवित पदार्थ से लिपटी संरचना रिक्त स्थान कहलाती है, कोया या कोकून। अगला नंबर है, रेशम उद्योग के कारीगर रिक्त स्थान नामक जीवाणु द्वारा संक्रमित हो जाते हैं, तो इसका हो जाएगा यहाँ पे एनेक्स, ठीक है, एनेक्स हो जाएगा। तीन नंबर प्रश्न है, सही कथन के आगे सही व गलत कथन के आगे गलत का चिन्ह लगाइए। क नंबर है, कश्मीरी बकरी के बालों बालों से पश्मीना ऊन की सालें बनाई जाती हैं, तो यह हम लोगों का सही है। ख नंबर है, ऊन प्राप्त करने के लिए भेड़ के बालों को जाड़े के मौसम में काटा जाता है। नहीं दोस्तों, यह बिल्कुल गलत कह रहा है, क्योंकि ऊन प्राप्त करने के लिए भेड़ों के बालों को हम लोगों को गर्मी में कटाई होता है, ठीक है। ग नंबर है, अच्छे नस्ल की भेड़ों को जन्म देने के लिए मुलायम बालों वाले विशेष भेड़ों को चयन की प्रक्रिया वर्णात्मक प्रजनन कहलाती है, तो यह हम लोगों का सही है। घ नंबर है, सिल्क का धागा प्राप्त करने के लिए प्यूपा से वयस्क कीट बनाने से पूर्व ही कोकून को उबालते पा, उबलते पानी में डाला जाता है, तो यह हम लोगों का सही है। अगला नंबर है, रेशम कीट के अंडे से प्यूपा निकलते हैं, यह हम लोगों का गलत है। चार नंबर प्रश्न है, स्तंभ क में दिए गए वाक्यों को स्तंभ ख के वाक्यों से मिलान कीजिए। तो आप लोग देख सकते हैं यह यह स्तंभ क है और यह स्तंभ ख है, तो इसी को स्तंभ क से स्तंभ ख में मिलाना है। तो क नंबर है अभिमार्जन, तो अभिमार्जन का मिल जाएगा इसमें काटी काटी गई ऊन की सफाई, ठीक है। और ख नंबर है कोकून, तो कोकून का होगा रेशम के रेशे उत्पन्न करता है। और ग नंबर है याक, याक का होगा ऊन देने वाले जंतु, जो ऊन जिनसे ऊन प्राप्त होते हैं उन जंतु को याक कहते हैं, ठीक है। घ नंबर है सहतूत की पत्तियां रेशम कीट का भोजन, ठीक है, सहतूत की पत्तियां रेशम कीट का भोजन। अगला नंबर है रीलिंग, रेशम के रेशे का संसाधन, ठीक है।
तो दोस्तों हम लोगों का पाँच नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। कौन नंबर प्रश्न है, ऊन किसे कहते हैं? उन जंतुओं का नाम लिखिए जिनसे ऊन प्राप्त किए जाते हैं। ठीक है, देखिए दोस्तों इसमें ऊन बताना है कि ऊन किसे कहते हैं और उन जंतुओं का नाम बताना है जिनसे ऊन प्राप्त होते हैं। सामान्यतः भेड़ की त्वचा के बाल से प्राप्त किए जाने वाले मुलायम घने रेशों को ऊन कहा जाता है। ख नंबर है हम लोगों का, ऊन प्रदान करने वाले भेड़ों की कुछ भारतीय नस्लों के नाम लिखिए। कुछ भारतीय नस्लों के नाम बताना है। तो उत्तर है, जम्मू कश्मीर के पहाड़ी क्षेत्रों में पाए जाने वाले अंगोरा बकरी तथा कश्मीरी बकरी। जम्मू कश्मीर में जो है पहाड़ी क्षेत्र, वहाँ पे पाए जाने वाले दो बकरी हैं। कौन कौन से? तो एक है अंगोरा बकरी और दूसरा कश्मीरी बकरी। ठीक है, और ग नंबर है, वर्णात्मक प्रजनन से आप क्या समझते हैं? तो इसका उत्तर है, भेड़ की जिन नस्लों के शरीर पर घने बाल होते हैं उनका अच्छी नस्ल की भेड़ों को जन्म देने के लिए जनक के रूप में चयन करने की प्रक्रिया को वर्णात्मक प्रजनन कहते हैं। ठीक है, तो ग नंबर है हम लोगों का, जाड़े में उन ऊनी वस्त्र को पहनने सॉरी को पहनना क्यों आरामदायक होता है? तो उत्तर है, ऊनी वस्त्रों के बीच वायु अधिक मात्रा में भर जाती है जो ऊष्मा को ऊष्मा की कुचालक की भांति कार्य करने लगती है। इस प्रकार सर्दी के मौसम में ऊनी वस्त्र पहनने पर शरीर का ताप स्थिर रहता है और ठंडा नहीं लगता है, जिसके कारण जाड़े जाड़ों में ऊनी वस्त्र पहनना आरामदायक होता है। तो दोस्तों इसमें आप लोग कुछ ध्यान दिए होंगे कि कुचालक क्या होता है। ठीक है, यह मतलब यह बात ऊपर भी आए थे। तो कुचालक होता क्या है? तो दोस्तों कुचालक उसे कहते हैं जिसमें धारा का प्रवाह ना हो सके। ठीक है, जिसमें धारा का प्रवाह ना हो सके। तो अगला नंबर है, रेशम प्रा रेशम प्राप्त करने के लिए रेशम कीट को के कोकून को उबालते पानी में डाला में डालना क्यों आवश्यक होता है, कारण दीजिए। ठीक है, इसको हम लोगों को कारण बताना है। तो उत्तर है इसका, रेशम प्राप्त करने के लिए प्यूपा के वयस्क कीट बनाने के पूर्व ही कोकून को एकत्रित करके उन्हें उबलते पानी में यानी पंचानवे डिग्री सेल्सियस से संतानवे डिग्री सेल्सियस तक लगभग 10-15 मिनट के लिए डाल दिया जाता है। इससे कोकून के चारों ओर लिप, लिपटे रेशों के बीच का चिप चिपचिपा चिपचिपा।
पदार्थ घुल जाता है और रेशम के रेश पृथक हो जाते हैं। पृथक मतलब होता है अलग, ठीक है, पृथक मतलब होता है अलग। छह नंबर प्रश्न है, रेशम कीट के विभिन्न किस्मों किस्मों से प्राप्त कुछ रेशम के रेशों का नाम लिखिए। तो इसका उत्तर है, रेशम कीट के विभिन्न किस्मों से प्राप्त कुछ रेशे हैं, जैसे टसर रेशम, मांगा रेशम, कोसा रेशम, एरी रेशम आदि। ठीक है, तो दोस्तों सात नंबर प्रश्न है हम लोगों का, ऊन तथा रेशम के दो दो उपयोग लिखिए। तो उत्तर है इसका, ऊन से ऊनी वस्त्र तथा कंबल बनाया जाता है। ठीक है, ऊन से ऊनी वस्त्र तथा कंबल बनाया जाता है और रेशम से रेशमी वस्त्र एवं पैरासूट बनाया जाता है। ठीक है, पैरासूट बनाया जाता है। आठ नंबर प्रश्न है, भेड़ भेड़ के रेशों को ऊन से संसाधित करने के विभिन्न चरणों को क्रमानुसार वर्णित वर्णित कीजिए। तो चलिए इसका उत्तर देखते हैं। इसका उत्तर है, भेड़ के रेशों को ऊन ऊन में संसाधित करने के विभिन्न चरण हैं। पहला चरण है भेड़ों भेड़ों के बालों की कटाई। पहला हम लोग का चरण है भेड़ों के बालों की कटाई। तो चलिए देखते हैं, मशीनों द्वारा भेड़ों के बालों की कटाई की जाती है जो सामान्यतः गर्मी के मौसम में होता है। ठीक है, मैंने आपको बताया भी था कि यह मौसम किसमें होना चाहिए, तो गर्मी का ही मौसम में उन लोगों के बालों का कटाई होता है। दूसरा चरण है अभि अभिमार्जन। ठीक है, कटाई के बाद रेशों को पानी की टंकियों में डालकर अच्छी तरह से धोया जाता है, जिनसे उनकी चिकनाई चिकनाई, धूल और ग्रत निकल जाए। यह क्रिया अभिमार्जन कहलाती है। तीसरा तीसरा चरण है हम लोगों का छंटाई। अभिमार्जन के बाद रेशों की छंटाई होती है, जिसके जिसमें अच्छी रोआएदार रेश को उसकी लंबाई, चिकनाई तथा हल्केपन के आधार पर अलग अलग कर दिए कर लिए जाते हैं। और चौथा चरण है कताई। अभिमार्जन से प्राप्त रेशों को सुखाने के बाद छोटे छोटे कोमल व फूल हुए फूले हुए रेशों की उन ऊन के धागे के रूप में कताई की जाती है। और पांचवा है चरण रंगाई। भेड़ों अथवा बकरियों से प्राप्त रेशे प्रायः काले, भूरे अथवा सफ़ेद रंग हो, के होते हैं। विविधता पैदा करने के लिए इन रेशों को इन रेशों की विभिन्न रंगों से रंगाई की जाती है। छः छठवां चरण है हम लोगों का ऊनी धागा बनाना।
रंगाई के बाद इन रे इन रेशों को सुलझाकर सीधा किया जाता है और फिर लिप लपेटकर उनसे ऊनी धागा बनाया जाता है। तो दोस्तों यहाँ से हम लोगों का यह ख़त्म होता है। तो आपको यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें और दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि कक्षा छः सॉरी कक्षा सात के बच्चे यह विज्ञान अच्छी तरह से पढ़कर और परीक्षा में उत्तीर्ण हो सके। धन्यवाद।